Friends, welcome to EduACS, your education mentor. So दोस्तों, आज के सेशन में हम बात करेंगे गवर्नमेंट Medical College और Semi Government Medical College में क्या difference है और स्टूडेंट्स की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। यानी कि अगर आप गवर्नमेंट Medical College में या Semi Government Medical College में Counseling करना चाहते हैं तो किस Counseling के लिए आप एलिजिबल है और कौन-कौन बच्चा इस Counseling का बेनिफिट ले सकता है। Because एक ये कॉमन सा टॉपिक है, इस पे ऊपर बेसिकली ज़्यादातर बच्चों को स्पेशली अपर स्कोरर्स को थोड़ा सा कन्फ्यूज़न है, इसको देख लेते हैं। तो बात करेंगे सबसे पहले गवर्नमेंट Medical College से। गवर्नमेंट Medical College का कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर है, सिंपल सा है कि गवर्नमेंट Medical College की सिर्फ दो ही Counseling होगी हर बच्चे के लिए। एक Counseling सेंट्रल लेवल की होगी जो कि ऑल इंडिया कोटा की Counseling कही जाती है, एमसीसी की। उसके थ्रू आप पूरे इंडिया में कहीं पे भी एडमिशन ले सकते हो अपने स्कोर के अकॉर्डिंग। ऑल इंडिया कोटा में आप एम्स, जिपमार, एएमयू, बीएचयू, ये सारी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ के साथ इंडिया के सारे गवर्नमेंट Medical College की Counseling करोगे। इसमें आप एक स्टेट से दूसरे स्टेट में फ्रीली कहीं पे भी मूव कर सकते हो, बिकॉज Counseling का नाम ही है ऑल इंडिया कोटा, पूरे भारत का कोटा। तो हम पूरे कंट्री में कहीं पे भी ट्रैवल कर सकते हैं। और दूसरा, रिस्पेक्टिवली जो भी स्टेट से आप बिलोंग करते हो, चाहे कर्नाटका से, तेलंगाना से, महाराष्ट्र से, कर्नाटका से, राजस्थान, हरियाणा, यूपी, दिल्ली, व्हाटसएवर, किसी भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं तो एक आपकी स्टेट कोटा की Counseling होगी। तो 80% सीट आप अपने स्टेट कोटा के लिए एलिजिबल हैं। कोई भी बच्चा किसी भी अदर स्टेट Counseling में नहीं जा सकता है। फॉर एग्जांपल, हरियाणा का बच्चा है, वो चाहता है कि महाराष्ट्र स्टेट Counseling के गवर्नमेंट Medical College में Counseling करें, तो उसके लिए वो नॉन एलिजिबल है। स्टेट Counseling में सिर्फ डोमिसाइल यानी कि स्टेट का ही बच्चा Counseling कर सकता है। तो जो गवर्नमेंट Medical College की Counseling होती है वो सिर्फ दो प्लेटफॉर्म होंगे हर स्टूडेंट के लिए। एक सेंट्रल लेवल पे एमसीसी की Counseling होगी ऑल इंडिया कोटा वाली, और एक आपके अपने स्टेट की Counseling होगी। इसके अलावा थर्ड कोई भी Counseling है उससे हमको कन्फ्यूजन नहीं लेके चलना है, उसके लिए हम क्वालिफाइड नहीं है। अब इसके बाद हम बात कर लेते हैं Semi Government Medical College. Semi government के नाम से ज़्यादातर बच्चे इसलिए जाना चाहते हैं कि अगर मुझे गवर्नमेंट Medical College नहीं मिल रहा है तो एटलीस्ट ऐसा Medical College मिल जाए जहाँ पे हमारी कॉस्ट ऑफ education कम से कम लगे, ट्यूशन फीस कम से कम लगे। तो इसका भी ये रूल है कि Semi Government Medical College अगर आपके स्टेट के अंदर का है तो आप उसके अंदर बेनिफिट ले सकते हो। कोई दूसरे स्टेट के Semi Government Medical College में कोई भी बच्चा नहीं जा सकता है। फॉर एग्जांपल, हरियाणा के अंदर एक Medical College है आपका महाराजा अग्रसेन अग्रोहा का, तो उसके अंदर सिर्फ आपका हरियाणा का बच्चा ही एडमिशन ले सकता है। दिल्ली वाला बच्चा उसके अंदर स्टेट, बिकॉज ये स्टेट कोटा से Counseling हो रही तो नहीं जा सकता है। इसी तरह से जो गुजरात के जो कॉलेजेस हैं उसमें Semi Government की सीटें हैं, तो उसके अंदर भी सिर्फ गुजरात का ही बच्चा Counseling कर सकता है। पंजाब के अंदर गवर्नमेंट कोटा की सीट्स हैं, उसके अंदर सिर्फ पंजाब का बच्चा Counseling कर सकता है। कर्नाटका के अंदर जो बाहर के बच्चे जाएंगे प्राइवेट Medical College में Counseling करने के लिए, वो ओपन सीट पे काउंसलिंग करेंगे, लेकिन कर्नाटका वाले बच्चे वही प्राइवेट Medical College में गवर्नमेंट कोटा की सीट होती है जो डेढ़ लाख की फ़ीस में होती है, लेकिन उसका बेनिफिट किसको मिलेगा? सिर्फ कर्नाटका में। इसी तरह से राजस्थान में साढ़े सात लाख की फ़ीस पे Semi Government सीट अवेलेबल है, लेकिन उस पर कौन बच्चा काउंसलिंग कर सकता है? सिर्फ राजस्थान का बच्चा काउंसलिंग कर सकता है, दूसरे स्टेट का बच्चा उसमें नहीं जा सकता है। इसी तरह से महाराष्ट्र देख लीजिए, आंध्र प्रदेश देख लीजिए, उत्तराखंड में दो टाइप की फीसेस हैं। प्राइवेट Medical College में स्टेट कोटा के लिए 9.78 की फ़ीस है और बाकी बाहर वाले बच्चों के लिए 14 लाख से 18 लाख रुपए की फीसेस है। हिमाचल प्रदेश में भी यही फॉर्मूला चलता है कि स्टेट वाले बच्चों की फ़ीस 10 लाख रुपए से कम है, अदर स्टेट वाला बच्चा जो आ रहा है वो आपकी फ़ीस 15 लाख रुपए की फ़ीस पे आ रहा है, 15-50 की फ़ीस पे आ रहा है। तो अगर हमको किसी दूसरे स्टेट में जाके काउंसलिंग करनी है तो गवर्नमेंट Medical College की काउंसलिंग आप कर सकते हो ऑल इंडिया कोटा से, जैसे हमने पहले पार्ट में समझ लिया। लेकिन अगर हम प्राइवेट Medical College में किसी भी स्टेट में जा रहे हैं तो सिर्फ और सिर्फ आप मैनेजमेंट कोटा से ही थ्रू जा सकते हो। मैनेजमेंट कोटा का मतलब होता है जो भी प्राइवेट Medical College है उनकी जो ट्यूशन फीस होती है उसको आज की डेट में जो टर्म है, जो वर्ड है, वो बोलता है मैनेजमेंट कोटा। तो सिर्फ मैनेजमेंट कोटा से ही ओपन स्टेट में आप एक दूसरे स्टेट में जा सकते हो। जैसे यूपी में आ रहे हो ओपन स्टेट तो मैनेजमेंट कोटा के थ्रू जा रहे हो, कर्नाटका में आप काउंसलिंग करने जा रहे हो तो मैनेजमेंट सीट यानी ओपन सीट पे आप काउंसलिंग करने जा रहे हो, वेस्ट बंगाल में काउंसलिंग करने जा रहे हो ओपन स्टेट है लेकिन मैनेजमेंट सीट पे काउंसलिंग करने जा रहे हो, उत्तराखंड में management seat, Himachal Pradesh management seat, Haryana management seat, Telangana, Andhra Pradesh, ये सारे स्टेट ओपन है लेकिन यहाँ पे सिर्फ हम मैनेजमेंट सीट में जा रहे हैं। तो Semi Government के लिए जो स्टूडेंट्स इंक्वायरी कर रहे हैं कि सर अगर मुझे गवर्नमेंट Medical College नहीं मिल रहा है तो क्या मैं Semi Government Medical College में एडमिशन ले सकता हूँ, तो आपको किसी अदर स्टेट में नहीं झाँक कर नहीं देखना है, आपको सिर्फ अपने होम स्टेट के अंदर देखना है क्या मेरे स्टेट के अंदर Semi Government College है कि नहीं है, और अगर है तो क्या मेरा उतना नीट में स्कोर आ रहा है कि Semi Government Medical College में एडमिशन ले सकते हैं। उसके लिए आप कट ऑफ से टैली कर लो। लास्ट ईयर की कट ऑफ नहीं पता है तो आप EduACS की ऑफिशियल वेबसाइट eduacs dot com पर विजिट करके लास्ट ईयर की कट ऑफ देख सकते हो, तो उससे आपको पता चल जाएगा कि हम यहाँ पे जा सकते हैं कि नहीं। तो इस सेशन में छोटी सी बस डिटेल थी, ज़्यादा कंफ्यूजिंग नहीं करेंगे इस सेशन को कि गवर्नमेंट Medical College क्या है, Semi Government Medical College क्या है और इसके अंदर कौन बच्चा कहाँ पे काउंसलिंग कर सकता है। तो गवर्नमेंट के दो प्लेटफॉर्म रहेंगे सभी स्टूडेंट के लिए इस काउंसलिंग के अंदर, एक ऑल इंडिया कोटा के थ्रू जिसके अंदर हम पूरे इंडिया में फ्रीली कहीं पे भी मूव कर सकते हैं अपने स्कोर, स्कोर के अकॉर्डिंग, और दूसरा हमारे स्टेट की काउंसलिंग जिसके अंदर हम अपने स्टेट के अंदर ही पढ़ाई करेंगे। और Semi Government Medical College अगर हमारे स्टेट के अंदर है तभी हम उसके अंदर एडमिशन ले सकते हैं, अगर किसी दूसरे स्टेट का Semi Government Medical College है तो उसके लिए आप काउंसलिंग के लिए एलिजिबल नहीं है। और एनएमसी के बिल को भी लेकर काफ़ी कन्फ्यूजन है कि सर अगर एनएमसी का बिल आया, इम्प्लीमेंट हुआ और इसमें फ़ीस का रिलैक्सेशन कुछ कॉलेजेस ने दिया तो क्या इसका बेनिफिट कौन ले पाएगा। तो एनएमसी का जैसे जो भी स्टेट बेनिफिट देता है स्पेशली, तो वो स्टेट की गवर्नमेंट ये चाहती है कि इस बेनिफिट का पार्ट पहले हमारे स्टेट गवर्नमेंट के बच्चों को मिले। तो अगर कुछ स्टेट गवर्नमेंट वाले कॉलेजेस फ़ीस अपनी कम करते हैं तो 99% चांसेस यहाँ से ये दिखाई दे रहे हैं कि उसका बेनिफिट बच्चों को अपने स्टेट के अंदर ही मिलेगा, दूसरे स्टेट के अंदर नहीं मिलेगा। फॉर एग्जांपल कि अगर एक कॉलेज है उसने अपनी कुछ फीसेस कम कर दी और कुछ फीसेस हाई रखी, एक ही कॉलेज ने दो, दो टाइप की फीसेस बनाई, तो लो वाली फीसेस मोस्ट प्रॉब्ली वो उसका बेनिफिट वो अपने स्टेट वाले स्टूडेंट को देगा और हाई फीस वाले के लिए ओपन कर देगा कि कोई भी बच्चा आओ और उसमें सीट लो और हमारी सीटों को फिनिश करो। तो कहीं ना कहीं इन सब चीज़ों के लिए, लो फीस के लिए, सेमी गवर्नमेंट कॉलेज के लिए you have to concentrate on your home state counselling. Otherwise बाहर किसी अदर स्टेट में जाना है तो हमको मैनेजमेंट सीट में जाना है, फिर उसमें आप इस तरह से देखो कि अच्छा मैनेजमेंट सीट से ही जाना है तो मैनेजमेंट सीट में कहाँ पे फीसेस कम है, उस काउंसलिंग के लिए हम टारगेट करें। तो कम फीस वाले जो भी स्टेट्स हैं, कर्नाटका है, केरला है, छत्तीसगढ़ है, त्रिपुरा है, इन सब के अंदर आप टारगेट कर सकते हो। इसके अंदर आप कहीं पर भी मूव, ईजिली मूव कर सकते हो friend. So this is all for today friends. Thank you so much for watching us. All the very best for your NEET counselling activities friend. Thank you so much.